स्वागत है आप सबका इंगिन फिल्म इस्ट्री पर एक्टर डैनी डॉंग जेंपा पिछले पचास सालों से दर्शकों का मनुरंजन करते आ रहे हैं डैनी ने अपना बॉलिवुड सफर फिल्म मेरे अपने से 1971 से शुरू किया और वो अभी तक जारी है उनका अब तक का बॉलिवुड सफर बहुट शानदार रहा है फिल्म उचाई में वो अमिताब बच्चन के साथ नजर आए थे तो आज हम आपको डैनी और सल्मान खान से जुड़ी एक सची घटना बताने जा रहे हैं आपको बता दे कि सल्मान खान जब इंडस्ट्री में आए थे तब उस दोर में डैनी सेक्रो फिल्म कर रहे थे मतलब उस दोर में वो सल्मान से काफी सीनियर थे डैनी सीनियर होने के नाते अनुशासन का पालन भी किया करते थे उसी समय सलमान और डैनी दोनों साल 1991 में आई फिल्म सनम बेवफा में साथ काम कर रहे थे मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म की शूटिंग के दोरान डैनी फिल्म सेट पर टाइम पर पहुँच गए थे और सलमान खान लेट पहुँचे थे सलमान के लेट होने की वज़ा से डैनी भी काफी दिर तक उनका इंतिजार करते रहे और जब सलमान सेट पर पहुँचे तो डैनी ने फिल्म के सेट पर ही सलमान को फटकार लगा दी कहते हैं कि उस वक्त डैनी ने सल्मान को सबके सामने अनुशासन का पार्ट भी पढ़ाया रिपोर्ट्स की माने तो सल्मान के इस व्यवहार से डैनी काफी नारास थे और उन्होंने सनम बेवफा के बाद 23 साल तक सल्मान के साथ काम नहीं किया इस दोरा जब भी डैनी को फिल्म ओफर होती और उन्हें पता चलता कि उसमें सल्मान खान है तो वो उस ओफर को ठुकरा दिया करते थे ऐसा कहा जाता है कि डैनी अपने उसूलों के बड़े पके थे वो फिल्मों में सिर्फ अपनी शर्तों पर ही काम किया करते थे आखिरकार डैनी और सल्मान खान दोनों में पैच अप हुआ और फिर दोनों साल 2014 में आई फिल्म जैहों में साथ काम करते दिखे हाला कि ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कोई असर नहीं दिखा पाई थैंक्स फॉर वाचिंग इंडियन फिल्म हिस्ट्री एंड न्यूज बॉलिवूड की दुनिया का टिकट बसे क्लिक दूर बॉलिवूड के बिना रह नहीं सकते फिल्मी शॉट्स आप डाउनलोड करें और चलते फिरते मनोरंजन का मजा लें जटपट, चटपटी और पूरी बॉलिवूड वाली खबरें फिल्मी शॉट्स आप, iOS और Android दोनों पर मौझूद है एंटर्टेन्मेंट की दुनिया में चांस पाने का एक आसान तरीका फिल्मी जॉब्स आप अभी डाउनलोड करें और बॉलिवूड की दुनिया में कदम रखें अवेलेबल पर iOS और Android दिविस प्ली जॉब्स आप